Hello students, welcome back to Mera Apna School. इस प्लेटफॉर्म के साथ हमें साथ हुए एक अरसा हो गया और इंशाल्लाह ये साथ लाइफ टाइम रहेगा और आप लोग इस चैनल के साथ मुंसलिक हैं, हमें भी खुशी है इस बात की। तो जो चैप्टर हम शुरू कर चुके थे उसका नाम था मोशन एंड फोर्स और इस चैप्टर का लास्ट जो न्यूमेरिकल है वो हम डिस्कस करने लगे हैं, क्योंकि एक न्यूमेरिकल ऐसा था जो बीच में रह गया था जिसको डिस्कस करना अभी बाकी था, उसको लेकर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूं और ये है प्रॉब्लम नंबर 4.5, राइट। अच्छा, अब प्रॉब्लम नंबर 4.5 में आ, क्या दिया गया है, क्या करना है, let's see. ये बात तो हमें क्वेश्चन नंबर को क्वेश्चन को पढ़ने के बाद ही समझ में आएगी। आ, एक बात कंफर्म हो गई कि ये सवाल है बड़ा इंटरेस्टिंग, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सवाल है हमारे पास, a gun of mass 20 kg fires a bullet. एक गन सिंपली उस गन से फायर की गई, इनके मासेस गिवन हैं और आ, साथ साथ ये भी बता दिया गया है कि बुलेट जो फायर की गई उसकी वेलोसिटी भी दी गई है और at the end recoil of the gun की हमें वेलोसिटी भी निकालनी है। इसको सही वे में समझते हैं। फिलहाल मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट देना चाहता हूं आपको कि जब इस टाइप का सवाल होगा जहां पर दो बॉडीज के दरमियान आपने मोशन ऑफ मोशन देखना होगा, तो याद रखिएगा ये ऐसा numerical law of conservation of momentum को टच करता हुआ होता है। यहां पर हमने law of conservation of momentum का कॉन्सेप्ट यूज करना है, ठीक है। सही है। अब अब आ जाते हैं, स्टार्ट करते हैं सवाल को सही मायनों में पढ़ना शुरू करते हैं और डेटा बनाते हैं। A gun of mass 20 kg fires a bullet. Simply एक गन थी हमारे पास, जिस गन जिस गन का मास जो है वो आपको मिला हुआ है 20 kg। तो डेटा तो एग्जैक्टली हम बना रहे हैं, लेकिन यहां पर हम मेंशन करेंगे इस वक्त जो हम बात कर रहे हैं वो गन की बात कर रहे हैं। तो मैं यहां पर टॉप पर हेडिंग डाल रहा हूं गन की, यानी जो डेटा गन का होगा उसे गन के कॉलम पे डालेंगे और जो डेटा बुलेट से रिलेट करता हुआ होगा उसे हम बुलेट के साइड पर लिखेंगे। चलिए, गन जो गन का जो मास दिया गया है वो दिया हुआ है 20 kg। अब गन को मैंने बॉडी वन सपोज किया, ठीक है, उसे मैं गन मतलब बॉडी वन, ठीक है। अब उसकी जो भी रिसेम्बलेंस होगी वो वन वन से होगी, ठीक है। अच्छा, जो मास ऑफ the gun है वो आप उसे एम वन सपोज करोगे और ये मास दिया गया है 20 kg। अच्छा, फायर्स अ बुलेट, उस गन से फायर की गई बुलेट और उस बुलेट का मास दिया गया है 50 ग्राम। बुलेट का मास बेटा क्या दिया गया है 50 ग्राम। तो हम एक काम कर लेते हैं, यहां पर हम क्या कर सकते हैं बेटा, हम एक काम ये भी कर लेते हैं, साथ में बुलेट का भी डेटा इसके साथ ही बना लेते हैं। यहां मैं हेडिंग डाल रहा हूं बुलेट की, और ये क्योंकि बॉडी टू के तौर पे कंसीडर की जा रही है तो इसकी जो भी अजम्पशन होगी, इसकी जो भी सिंपलिफिकेशन होगी वो बॉडी टू के एतबार से होगी, तो उसमें आपको हर जगह मास टू करके वेलोसिटी टू करके नजर आएगा। यहां पर अब जो बुलेट का मास दिया गया था वो 50 ग्राम था, तो मास ऑफ बुलेट जो है वो दिया गया है 50 ग्राम।
अच्छा, अब अगर ग्रा-, ग्राम को किलोग्राम में लेके जाना चाहता हूं तो सिंपल आसान सी बात है, वन के जी थाउजेंड ग्राम के बराबर होता है। किलोग्राम बड़ा यूनिट है और बड़े यूनिट में जाने के लिए हमेशा उसके साथ वैल्यू छोटी होती है, तो थाउजेंड डिवाइड कर देंगे और यहां से सॉल्व करने पर जो रिजल्ट आएगा वो होगा zero point zero five K G. ठीक हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। With a velocity of 200 metre per second, ये वेलोसिटी एग्जैक्टली किसकी होगी? बुलेट की होगी, क्योंकि बुलेट फायर की गई गन से और जिस वेलोसिटी से बुलेट मूव करेगी वो वेलोसिटी आपको इनिशियली दी गई है, इनिशियली नहीं सॉरी, जो वेलोसिटी दी गई है वो 200 मीटर पर सेकंड है। अब कॉन्सेप्ट ये है कि देखें जब, अ, एट the time start जब बुलेट गन पर, गन में मौजूद थी उस वक्त दोनों बॉडीज को एट रेस्ट कंसिडर किया जाता है। ठीक है, तो आप यहां मैं अगर डायग्राम बनाऊं तो ये मेरे पास सिंपली एक गन है, ठीक है, ये मेरे पास एक गन है और दुआ करें इंशाल्लाह डायग्राम अच्छी बन सके। ठीक है, तो ये हमारे पास एक गन है, इसे हम गन तसव्वुर कर रहे हैं और जब बुलेट इसके अंदर मौजूद थी, ये मैंने सिंपली बुलेट बना दी, ये बुलेट शो कर शो हो रही है आपको। ठीक है, वैसे ट्रांसपेरेंट तो नहीं होती, आप अंदर मौजूद बुलेट नहीं देख सकते, लेकिन क्योंकि समझना है न्यूमेरिकल को बेहतर तरीके से तो मैं थोड़ा वाज़ेह तौर पे दिखा रहा हूं कि इस वक्त गन और बुलेट दोनों रेस्ट की हालत पर हैं। इनिशियली दोनों रेस्ट की हालत पर होंगे। जब इनिशियली दोनों रेस्ट की हालत पर होंगे तो याद रखिएगा उन दोनों की इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो मीटर पर सेकंड होगी। तो हम गन की भी इनिशियल वेलोसिटी को, अ, you one suppose कर रहे हैं जो कि जीरो मीटर पर सेकंड है, जबकि, अ, बुलेट जिसको हम you to suppose करेंगे, मैंने आपसे कहा था बुलेट बॉडी टू है, गन बॉडी वन है। बुलेट के लिए आप हर चीज में टू टू शामिल करेंगे, जबकि बॉडी वन के साथ आपने वन वन रखना है। और यू जो है law of conservation of momentum के अंदर इनिशियल को डिफाइन करता है, जहां इनिशियल वेलोसिटीज की बात होती है उसे हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं और जहां फाइनल की बात होती है उसे हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पर इनिशियल वेलोसिटी ऑफ बुलेट जो है वो भी आपके पास जीरो मीटर पर सेकंड है, क्योंकि at the at initial, uh, at initial state gun and bullet both are in sta-, state of rest, that's why the, the initial velocities of both are equal to zeros, right. तो यह इस तरह आपके पास you one और you to दोनों जीरो मीटर पर सेकंड के बराबर होंगे। चलिए अब बात आते हैं इस बात पर कि जो यहां मेंशन किया था कि with a velocity of 200 metre per second, ये वो वेलोसिटी थी जब गन से बुलेट फायर की गई और उसकी वेलोसिटी जब वो स्टेट ऑफ रेस्ट से मोशन की हालत में आई, यानी रुकी हुई बुलेट जो कि गन के अंदर मौजूद थी और गन से फायर करने के बाद बुलेट जब निकली, जिस वेलोसिटी से उसने मूव किया वो वेलोसिटी है ये। और क्योंकि ये बुलेट की वेलोसिटी है तो उसे आप we to, अब क्योंकि फाइनल वेलोसिटी हो गई तो we to का नाम दे दो और ये we to आपके पास 200 मीटर पर सेकंड के बराबर दी गई है। Calculate the velocity of recoil of the gun. आपने देखा होगा जब गन से फायर कर की जाती है, आप, आ, गन से अगर फायर की जाए तो एग्जैक्टली क्या होता है, एक झटका लगता है, बुलेट आगे और आप किसी वक्त थोड़ा सा पीछे की जानिब मूव करते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि recoil of the gun backward direction पर जो वेलोसिटी, यानी, अ, जो ऐसी वेलोसिटी जो अब गन की होगी और, अ, वो बैकवर्ड थोड़ा सा मूव करवाएगी आपको, और उसे हम क्या करेंगे बेटा, उस वेलोसिटी को हम v से रिप्रेजेंट करेंगे। गन क्योंकि बॉडी 1 है तो ये v1 हो जाएगा और ये आपको निकालना है। तो रिक्वायर्ड भी यहाँ साथ ही मेंशन कर दिया मैंने, ये है सिंपली हमारा रिक्वायर्ड। अच्छा ठीक है, क्लियर हो गया ये, ये था असल काम। अब आते हैं सिंपल इस बात पर कि हमने किस लॉ के तहत इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। ठीक है, मैं कैलकुलेशन की हेडिंग डाल देता हूं, कैलकुलेशन की हेडिंग डाल रहा हूं, कैलकुलेशन, और कैलकुलेशन में हम जो लॉ यूज करेंगे वो होगा law of conservation of momentum according to, according to law of conservation, conservation of momentum, ठीक है, ऑफ मोमेंटम, ठीक है, हम मोमेंटम के एतबार से बात करेंगे। ठीक है, अच्छा याद होगा law of conservation of momentum का कॉन्सेप्ट ये होता है कि total momentum before, uh, before the fire आप इसे कह दो, या बिफोर, uh, बिफोर कॉलिजन, और टोटल मोमेंटम आफ्टर कॉलिजन। जब दो बॉडीज इलास्टिक मोशन के अंदर होती है, इनके दरमियान कॉलिजन होता है, कॉलिजन की वजह से before collision and after collision दोनों के मोमेंटम सेम होने चाहिए, ये कॉन्सेप्ट होता है। अब यहाँ क्योंकि गन और बुलेट को लेकर बात हुई है तो मैं इसे इस तरह लिख सकता हूं कि total momentum before the fire और total momentum after the fire. ठीक है, तो यहां मैंने मेंशन कर दिया total momentum, total momentum before the fire ये बराबर हो जाएगा total momentum after the fire, ठीक है, आफ्टर the fire, fire होने के बाद जो बाद का जो टोटल मोमेंटम होगा। टोटल का मोमेंटम का मतलब होता है कि गन और, अ, बुलेट दोनों के मोमेंटम को सम करेंगे। चलिए पहले हम बिफोर the fire पर आते हैं। बिफोर the fire जो बात है वो यहाँ डायग्राम के अंदर शो होगी, डायग्राम से आप लोग ज्यादा बेहतर अंदाज में समझ पाएंगे। बिफोर the fire का मतलब मोमेंटम होता क्या है, पहले हम मोमेंटम के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा रिव्यू करते हैं। मोमेंटम मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट होता है। मोमेंटम जो होता है बेसिकली वो वेलोस-, मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट होता है। अब अगर मैं कहूं पहले हम लिखने जा रहे हैं गन का मोमेंटम, तो गन का जो मास है वो m1 हो जाएगा और इसी तरह जो गन का, जो गन की वेलोसिटी है वो इनिशियली u1 हो गई। इसी तरह अब आप आ जाएं बुलेट के मोमेंटम पर बिफोर the fire, तो क्योंकि ये बॉडी टू है इसका मास m2 हो जाएगा और इसकी इनिशियल वेलोसिटी u2 हो गई, ठीक है। क्लियर आप लोगों को दिख रहा है एग्जैक्टली m2 u2। और अब हम आ जाते हैं total momentum after the fire पर। जो गन का, जो गन का मोमेंटम है आफ्टर the fire वो क्या होगा, m1 as it is, velocity u1 से चेंज होकर हो जाएगी v1। और जो बुलेट का मोमेंटम होगा after the fire, mass as it is रहेगा पर वेलोसिटी u2 से चेंज होकर हो जाएगी v2। चलिए अब जो जो वैल्यूज मिली हुई हैं वो सारी वैल्यूज पुट कर लें और जो निकालना है ऑटोमेटिकली हमें समझ में आना शुरू हो जाएगा कैसे हम उसे कैलकुलेट कर सकते हैं। M1 हमारे पास है 20 केजी, तो ये मैंने m1 की जगह पर 20 रख लिया, u1 simple 0 plus m2 हमारे पास मौजूद है zero point zero point zero five और u2 हमारे पास 0 है। फिर आ जाते हैं हम यहां पर m1 दोबारा से m1 क्योंकि m1 same है तो 20 केजी आ गया। v1, v1 हमारे पास v1 हमें निकालना है तो v1 को मैं एज it is यहीं पर रहने दूंगा। अब आ जाता हूं मैं m2, m2 हमारे पास क्या मौजूद है 0.05 जो ग्राम में दिया गया था उसे हमने कन्वर्ट किया था किलोग्राम के अंदर और वो कन्वर्ट होने के बाद 0.05 के बराबर आया था। V2, v2 exactly v2 हमारे पास क्या एग्जैक्टली बुलेट की वो वेलोसिटी है जो आफ्टर the fire है और, uh, which will equal to 200, 200 के बराबर है। चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करना शुरू करते हैं और एग्जैक्टली यहां से सॉल्व होने के बाद हमें v1 पता लग जाएगी, जो ये वेलोसिटी गन ऑफ गन की रिकॉइल वेलोसिटी होगी जो हमें कहा गया है निकालने के लिए। 20 को 0 से मल्टीप्लाई करें 0, यहां इसको 0 से मल्टीप्लाई करें 0, 0 प्लस 0 0 ही आएगा, तो मैं इसे डायरेक्ट यहां पर 0 लिख रहा हूं, यानी total momentum before the, before the fire जो है वो आपके पास 0 आ गया। अब अगर इस तरफ आए तो यहां पर ले आएगा 20 V as it V one as it is और प्लस करवा देंगे 200 को। अगर आप 200 को 0.05 से मल्टीप्लाई करते हो तो याद रखो ये आपके पास आता है तकरीबन, आ, 200 को 0.05 से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो वो 10 आता है, ठीक है, 10 के बराबर होगा। तो ये आपके पास 10 के बराबर हो गया। तो इस तरह हमारे पास 20 we one plus 10 के बराबर हो गया। अच्छा, अब क्योंकि हमें we one निकालना है, क्योंकि we one जो है वो, अ, गन की वेलोसिटी है आफ्टर the fire, जिसे हम रिकॉइल वेलोसिटी कहते हैं, और 20 we one को मैं यहीं पर रहने देता हूं क्योंकि इसके साथ ही we one attach है जो हमें निकालना है। 10 यहाँ प्लस हो रहा है, इस जानिब आएगा तो उसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा। Then फिर फर्दर मजीद और मूव करते हैं, minus ten as it is रहा, 20 क्योंकि we one से मल्टीप्लाई हो रहा है, इस जानिब आके 20 डिवाइड हो गया, और टेन वन ज़ा टेन और टेन टू ज़ा ट्वेंटी, यानी one upon two, one upon two यानी माइनस जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है आपके पास we one. अच्छा, अब एक काम करता हूं बेटा, इसको थोड़ा सा ब्लैक मार्कर, ब्लैक, मार्कर से लिखते हैं ताकि मोस्ट ज़्यादा बेहतर अंदाज में आपको रिजल्ट क्लियर हो जाए कि हमारे पास जो रिक्वायल ऑफ the gun की वेलोसिटी आई है वो minus zero point five metre per second के बराबर है। और नेगेटिव साइन शोज that, यहाँ मेंशन कर लें, negative sign, negative sign shows that, shows that the, shows that the velocity of recoil of the gun, ठीक है। या आप इसे ये भी लिख सकते हो बेटा कि बुलेट क्योंकि फायर होने के बाद आगे पॉजिटिव यानी फॉरवर्ड मूव करेगा, जबकि फायर होने के बाद गन जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा, तो both are in opposite direction, bullet आगे की जानिब जाएगा जबकि गन पीछे जाएगा, दोनों इन अपोजिट एक्ट करेंगे। That's why we consider it will, it comes automatically. हमारे पास जो रिजल्ट है वो इस बात को भी शो कर रहा है कि वाकई गन जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन पर आएगी और नेगेटिव साइन इस बात का सबूत है। चलिए अपना जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि काफ़ी डिस्क्रिप्टिव न्यूमेरिकल है और ये डायग्राम स्क्रीनशॉट करते हुए कभी कभी इसको डिस्कस, रजिस्टर पे कॉपी करोगे तो ज़रूर याद आएगी। तो क्योंकि इसकी मदद से ही हमने इस न्यूमेरिकल को सॉल्व किया है, अपने पास रजिस्टर में कॉपी में उतारो और इंशाल्लाह हम जल्दी मुलाकात करने वाले हैं एक नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you so much, अल्लाह हाफ़िज़।